हेलो दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं TradinglabHindi चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे ए, चार्टिंग पे हम एक स्कैनर बनाएंगे। देखिए, मेरे पास एक रिक्वेस्ट आई थी, सब्सक्राइबर हैं उनकी कि जो पॉपुलर मूविंग एवरेज है उनके ऊपर को अगर कोई स्टॉक चल रहा है और उन्हें अगर स्विंग ट्रेडिंग के लिए, intraday trading के लिए उस स्टॉक को एनालिसिस के लिए पकड़ना है तो उन्हें एक स्कैनर की ज़रूरत है। तो ये वाला स्कैनर हम इस वीडियो में दोस्तों बनाएंगे और इस वीडियो में आप जो है आ, मैं आपसे जो 10 पीरियड की जो सिंपल मूविंग एवरेज होती है और 50 पीरियड की सिंपल मूविंग एवरेज और 200 पीरियड की जो सिंपल मूविंग एवरेज है, इसको हम यूज़ करके एक जो है स्कैनर बनाएंगे और फिर जो STOCKS आते हैं उनका एनालिसिस करेंगे। इससे पहले दोस्तों एक अनाउंसमेंट, अगर आप TradinglabHindi का जो प्रीमियम टेक्निकल एनालिसिस कोर्स जो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाता है, जो भी ट्रेडर्स हमारे थ्रू, हमारे लिंक्स के through demat trading account open कराते हैं उन्हें दिया जाता है। और इसके जो कॉन्टेंट्स है आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। और 12 आवर्स का ये कोर्स है और 5 डेज़ के लिए आपको वॉच के लिए दिया जाता है। सारा कोर्स जो है वो हिंदी में हमने बनाया हुआ है। और अगर आप दोस्तों, ये आप कोर्स आपके लिए बिल्कुल फ्री हो जाता है अगर आप हमारे थ्रू एंजल ब्रोकिंग में अकाउंट ओपन कराते हैं, क्योंकि एंजल ब्रोकिंग में अकाउंट ओपनिंग बिल्कुल फ्री है। और इसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप अकाउंट ओपन कीजिए और हमें डायरेक्टली अपना नेम और मोबाइल नंबर Whatsapp कीजिए नीचे दिए गए नंबर पर, हम वेरीफाई करेंगे और हम आपसे उसी दिन जो है प्रीमियम जो कोर्स है ये वाला फ्री ऑफ कॉस्ट हम आपसे शेयर कर देंगे। तो दोस्तों मैं डायरेक्टली चलता हूँ चार्टिंग की साइट पे और चार्टिंग की साइट पे हम देखेंगे स्कैनर बनाएंगे आज। और चार्टिंग आपको पता ही है, यहाँ पे क्रिएट स्कैन पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके पास ये स्कैनर बनाने की स्क्रीन जहाँ पे आप कंडीशंस दे सकते हैं ये आपके पास ओपन हो जाएगी। यहाँ पे पासेस ऑल होता है, इसका मतलब ये है कि पास सारी कंडीशन पास हो या सारी कंडीशन फेल हो, हम चाहेंगे सारी कंडीशन पास हो। उसके बाद हम देखेंगे कि ये ऑल और एनी होता है। ऑल का मतलब ये है कि सारी कंडीशन जहां मीट होंगी जिस स्टॉक के अंदर वही स्टॉक हमारे पास लिस्ट होके आएगा। एनी का मतलब ये है कि कोई भी एक कंडीशन किसी भी स्टॉक में अगर मीट हो रही होगी वो स्टॉक हमारे पास नीचे यहाँ स्कैन को रन करने के बाद लिस्ट हो जाएगा। तो हम यहाँ ऑल करेंगे और इस इसको हम फ्यूचर्स पे, यानी फ्यूचर्स के जो स्टॉक है 200 से ऊपर उन पे रन करेंगे, क्योंकि उनके अंदर हमें ट्रेंड अच्छा मिलता है और ओपन इंटरेस्ट से उनको बैक मिलती है। तो यहाँ पे सबसे पहली जो कंडीशन होती है दोस्तों वो हम लगाते हैं वॉल्यूम्स पे, और वॉल्यूम्स को हम रखेंगे एटलीस्ट ग्रेटर देन और इक्वल टू हमारा जो नंबर होगा दोस्तों वो होगा आ, एटलीस्ट वन लाख से ऊपर की वॉल्यूम्स पे हम ट्रेड करेंगे। और क्योंकि देखिए इससे कम जो वॉल्यूम्स होती हैं उस पे हम, उस पे जो होता है क्या कि मैनिपुलेशन बहुत ज़्यादा होती है, तो हम एटलीस्ट वन लाख की वॉल्यूम्स जहां जिस स्टॉक में आ रही होगी वही लेंगे। उसके बाद जो क्लोजिंग प्राइस है मेरा दोस्तों, वो closing price at least greater than होना चाहिए किससे, हाँ एटलीस्ट हंड्रेड से ऊपर वाले क्लोजिंग प्राइस लेंगे। उससे नीचे वाले STOCKS में मूवमेंट बहुत कम होती है, इसलिए हम उससे नीचे वाले STOCKS में फोकस नहीं करेंगे। आ, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमें क्लोजिंग प्राइस लेना है। क्लोजिंग प्राइस कौन सा लेंगे, यहाँ पे आ, जो है 15 मिनट का हम क्लोजिंग प्राइस लेंगे और यहाँ पे हम बियरिश STOCKS निकालेंगे। और क्लोजिंग प्राइस मेरा जो लेस देन है वो किससे लेस देन होना चाहिए, यहाँ पे दोस्तों हम जो है यहाँ पे सिंपल, सिंपल मूविंग एवरेज यानी एस एम ए लेंगे। और एस एम ए कौन सी लेंगे, एस एम ए हम लेंगे यहाँ पे 10 पीरियड की। तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे 20 आता है सेलेक्ट किया हुआ, तो आपको 10 लेना है। और 15 मिनट का जो टाइम फ्रेम है उसके ऊपर ही जो सिंपल मूविंग एवरेज होगी, जो हमारी पिछली 10 कैंडल का कंप्यूट कंप्यूटेशन निकाल के सिंपल मूविंग एवरेज कैलकुलेट करी होगी, और वो किस पे, क्लोजिंग प्राइस पे। आपको यहाँ पे क्लोजिंग प्राइस सेलेक्ट करना है, हाई लो नहीं सेलेक्ट करना है, ओपन नहीं सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों सेकंड जो हमारी कंडीशन होगी वो भी क्लोजिंग प्राइस के ऊपर होगी कि जो हमारा क्लोजिंग प्राइस है, और यहाँ पे देखिए करंट क्लोजिंग जो 15 मिनट का क्लोजिंग प्राइस है, और ज़ीरो मतलब ये ब्रैकेट ज़ीरो मतलब ये करंट कैंडल को रेफर करता है। ये एटलीस्ट दोस्तों आ, हमारा जो लेस देन होना चाहिए किससे दोस्तों, 15 मिनट की ही आ, सिंपल मूविंग एवरेज लेंगे 15 मिनट के टाइम फ्रेम में, लेकिन इसका जो हम पीरियड है वो एटलीस्ट 50 रखेंगे। उसके बाद दोस्तों जो हमारी थर्ड कंडीशन होगी वो भी क्लोजिंग प्राइस के ऊपर होगी कि हमारा जो 15 मिनट में जो भी क्लोजिंग प्राइस आ रहा है वो लेस देन होना चाहिए किससे दोस्तों, ये हमारा लेस देन होना चाहिए आ, आपके जो सिंपल मूविंग एवरेज ही हम यहाँ पे फिर से लेंगे। और सिंपल मूविंग एवरेज दोस्तों कौन सी लेनी है उसका पीरियड मैं बताता हूँ आपको। पीरियड हमें लेना है दोस्तों 200 का पीरियड। तो सिंपल मूविंग एवरेज लेंगे क्लोजिंग प्राइस पे 200 का पीरियड, यानी पिछली 200 कैंडल के ऊपर जो हा जो आपकी लॉन्ग टर्म मूविंग एवरेज चल रही है उससे भी नीचे मेरा ट्रेंड हो। आ, उसके बाद दोस्तों हम एक और कंडीशन लगाएंगे, हाई प्रोबेबिलिटी वाला बना रहे हैं तो एक कंडीशन और बनती है। यहाँ 15 मिनट का टाइम फ्रेम सेलेक्ट करेंगे। 15 मिनट पे जो भी क्लोजिंग आ रही है मेरी आ, वो एक दिन पहले का एक दिन पहले का जो भी लोएस्ट प्राइस है, यानी सबसे पहले तो लेस देन करेंगे और एक दिन पहले का जो लोएस्ट प्राइस है 15 मिनट को छोड़ के हम यहाँ पे क्या करेंगे, डेली का डेली की कैंडल पे लेंगे और एक दिन से पहले का जो लोएस्ट प्राइस है उससे हमारा जो अभी 15 मिनट के टाइम फ्रेम में क्लोजिंग प्राइस चल रहा है वो लो से भी नीचे चल रहा है, तो और ज़्यादा हमारे पास हाई प्रोबेबिलिटी हो जाएगी। तो देखिए हमारे पास जो स्टॉक निकल के आ रहे हैं वो यहाँ पे दो ही आ रहे हैं। आ, अगर मैं दोस्तों इसको 100 वाला आ, हटा दूँ तो भी दो ही आ रहे हैं। तो ये आपको थोड़ा इसमें आ, जो है ना ऑल्ट्रेशन करके देखनी पड़ेगी। अगर लो से लो वाले चेक हटा दें तो देखिए हमारे पास काफ़ी सारे आते हैं, और लो वाला चेक हमने इसलिए लगाया कि वो आपको और ज़्यादा हाई प्रोबेबिलिटी देता है कि ये स्टॉक बहुत ही ज़्यादा बियरिश है। आ, तो मैं ये यहाँ पे पॉपअप कर लेता हूँ दोस्तों, और पॉपअप करने के बाद यहाँ पे हम लगाएंगे पेट्रोनेट। अब पेट्रोनेट, अब मेरे पास व्यूज़ में मैंने जो है ना डेली चार्ट पे ये मैंने लगाई हुई है, ये सारी मूविंग एवरेज ये मैं 15 मिनट के चार्ट पे लगा लेता हूँ। अब देखिए 15 मिनट के चार्ट में ये मुझे बता रहा है कि 200 पीरियड की जो ईएमए है, ये देखिए मैंने ईएमए ली है, एसएमए ईएमए थोड़ा आसपास ही होती हैं। इन सारी ईएमए 50, 10 और आपकी 100, इन सारों से ये प्राइस नीचे है, तो ये बहुत ही ज़्यादा बियरिश है, बहुत ही ज़्यादा। देखिए ये चारों मूविंग एवरेज जब एक के नीचे एक अलाइन हो जाती हैं तो आपका स्टॉक डाउन ट्रेंड में आ जाता है। और सेकंड जो हमारे पास स्टॉक आ रहा है दोस्तों वो है अमारा राजा बैटरीज। अमारा राजा बैटरीज जो है आपका ये स्टॉक आ रहा है, और ये भी दोस्तों यहाँ पे भी जो प्राइस है आपका आ, वो चारों मूविंग एवरेज पे देखिए ये थोड़ा लास्ट जो है लास्ट टू लास्ट डे ये यहाँ पे सपोर्ट ली थी 200 पीरियड की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज पे, लेकिन आज इसने बिल्कुल इसको ब्रेक कर दिया और थोड़ा सा यहाँ सपोर्ट मुझे दिखती नज़र आ रही है, लेकिन कल अगर इसका ट्रेंड जो है इन चारों के नीचे सस्टेन्ड रहता है तो आपको एक नीचे की डाउन मूव इसके अंदर अच्छी खासी मिल सकती है। तो आपके लिए ये एक अच्छा intraday और स्विंग का ट्रेड। देखिए आज की जो डाउन मूव है वो क्लोजिंग के कितना पास है, 732 के पास कितना है, 737 आपका। तो यहाँ पे आपको एटलीस्ट यहाँ तक का टारगेट यानी 15-20 पॉइंट का यहाँ पे टारगेट मिल सकता है। तो दोस्तों ये एक वीडियो बनाया हमने जिसमें कि हमने बियरिश STOCKS जो है स्विंग ट्रेडिंग के लिए या intraday trading के लिए आप कैसे सेलेक्ट कर सकते हैं, उसमें चार्टिंग पे एक स्कैनर बनाया और जो भी हमारी कंडीशंस हमने लगाई वो बहुत हाई प्रोबेबिलिटी वाली कंडीशंस हैं। इनका इस कंडीशंस का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और ख़ुद भी बनाने की ट्राई कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि जो ये वीडियोस हैं ये आपको सबसे पहले मिलें और आप इसका जो है सबसे पहले आप व्यू कर सकें। और जो भी आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आप यूज़ करते हो आप उस पर अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर इसको शेयर कीजिएगा। ये रिक्वेस्ट है मेरी आपसे, और मुझे भी मोटिवेशन मिलेगी मैं अच्छे से अच्छा कंटेंट फ्रीली आपके साथ शेयर कर सकूं। Thank you दोस्तों।